तो आज कि हमारी इस ओनलाइन क्लास में हम स्टार्ट कर रहे हैं एडवांस एक्सल और एडवांस एक्सल के ऊपर हम कुछ बेसिक ट्रिक्स देख रहे थे तो हमने लास्ट क्लास में आपको फाइल मेनुवार के सारे ओप्सिंस के बारे में एक्स्प्लेइन किया था आपको पहले से आते थे कुछ चीज़े नया आपको सिखने के मिला होगा उसी तरीके से हम बात करें के आज एक्सल ऑप्संस की ऑप्संस मतलग कि जो एक्सल की डिपॉल्ट सेटिंग है उसको चेंज करना अपने गॉर्डिंग से अपने जो एक सवाल उड़ता है जो करें मैंने आपको एक्सलेन किया डिपॉल्ट रिंग है की यहां उड़ चेंग को क्यों पर रहे है तो मैंने लुभी बताया था आज ऱ यहां कोई भी नए है नए चीज ले दे सहल फोन इले तडिस टी questo सट टीक है तो just आपको मी करें जो हमने के ज़से कि अब फूर्ब जाएंवे कीज करेंगे तो इस तरह की फीचर्स अगर डिसेबल है आपके सिस्टम में इसता मतलब है कि आपका Excel option में किसी ने अनेवल लाइट प्रिविव को अंचेक्ट कर दिया है कि कि हमने वन लाइट प्रिविव को अंचेक्ट कर दिया है दूसरी चीज यहां पर आके बात करते हैं, कि हमने बताया था कि किसी भी फीचर को जानना हो तो इसको करसर रख सकते हैं, तो उसके बारे में बताशल जाता है, इक शौट नोड कर चल जाता है. कि कखी कि भी दिक्केज होती है इसको दो केसे इसमें प्रॉल्ही में होती हूँ है पहले केसे तो उसके मैंने पीबर टेबल के बारे में पूचा या किसी फीचर के बारे में पूचा तो उसमें करसर रखके उसके help को देखके और यह ना अंताजा लगा सके कि यह होता है दूसी चीजे हम जब स्कीन शॉट लेते हैं यहां इसको ढुणना उपड़ेतों कि हम इसको छाइए बoga में यहां इसको में शॉट कर दो कि इसकी प्रिंट दोंने के उससे, मिल आपь यह को ने का वसा में जोंता, यहां नां सबस्क्लेंख झाले। मम अम भात्यूजा है कि मैं सबस्क्लेंग मना में रहे हैं और मेशमीantas ond कári है भी ट् vẫn थो यानगी शंसी की वहां गदेर। तो हमें दोबरा मस्सखिना पले। आपहम भी ःपन हिच्पम करते हैं किस की उस्का बाँ हुसकर ही। जो एसे बात करता है ज्जन चेस्टिन के बात करता है वह जो है इस फिट्टर को बढ़ाबरी करता है उस case में आप च्छेश आप्टिप्च्न में यहां तो करसर रखने पर आता है और नहीं दिखें अब इससे आगे बढ़ते हैं अगला ओप्शन इसमें आता है वें ने क्रेटिंग निव वर्क बूक जब आप नई वर्क बूक क्रेट करते हैं तो डिफॉल्ट, वें siitä,क्यसर बहुत सहीत और पूग आरिवघॡ लेघ्या है अब या लराएं और घूइ अब अचया है और या खं़ तो फोड़िवरी लेते होंग या और स arrivां आहिं पर्टिंग करना परता है कि अगर आप असथी कि उसी फॉन को यूज करते हैं आप यहां से अपनी फॉन को डिफॉल्ट सेट करते हैं कि आपका फॉन जो है और फॉन यहां पर छोड नहीं करेंगे है कि अब यह सब्सक्राइब करें विद्ध कि नमबर ओफ शीट्स विडिफ फॉन त्री शीट्स आपके सिस्टम में होते हैं अब कर सकते हैं को अबिगा सकते हैं वान भी अटा दूसरा यूजर ने जैसे कि आने पाता आपको यहां नीचे दिखता है स्क्रीन टिप्स क्या होता है यह जो आपका फाइल से रहे ते शॉर्ट इंफरमेशन होता है जैसे इसके कट्सा हमें रखा हो कर्सा रहता हुं ville देखेंगे आप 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 यूजरा जिससे आप लॉगिन्व करते ना लॉगिंग वही आपका है होता है तो यहां में हमारा यूजर नेम जो है कि मेरा लॉगिन आइडी अब इसको अपनी साफ से चेंज कर सकते हैं इसको चाहता आप अपनी साफ से जो रखना चाहें वो रख सकते हैं कि अब इसमें अगला ओफ्शन आता है कि आपका जो बैक्प्राउंड ओफिस का थेन है कलरफूल है तो देखेंगे यह आपका पुरा इंटरफेस हो अगर मैं इसको ब्लैक और वाइट करता हूं अब पुड़ा देखेंगे लिखा खुरा फुड़ा हो जाए है तो आप अपनी साफ से कलरफू लगना चाहिए तो बेलक सेटेह आप क्लर को लगना चाहिए करसे करेंडिसमें अगला ओप्शन गाला आता है वारता है आप फॉर्मूला में खास चेंज नहीं है यहां पर कुछ इसे कि आरवन स्यूर रफ्रेंज स्टाइल जिसे कि यहां कि आप देख रहे हैं आरवन जो में जाया है देखिया है आप देखिये मैं आपड़ा चींज कर देता हूं आरवन जो तो है आलफर रो और स्टीफर फॉर पॉर्ट इसके बाद जिसकि आप एकसल में कोई फॉर्मूला लगाते यहां किस तरह का डेटा टाइप करते हैं कभी कभी रॉंग इंशी ह तो आप देख रहेंगे एक green करका इस तरह का सेंबल आ रहा है यह आपका error alert है इसने क्लिक करेंगे तो यहां आपके error alert का सेंबल दिखेगा और बता देगा कि this number is self-formatted as a text बतार कि नमबर को आपने text में store किया है अचाथ है कि convert to number तो आपस number में convert हो जायगा जीरो आपका हट जाएगा तो आपको बतार जायगा तो आपको नमबर जाये तो इसको आप यहां से ignore error करेंगे तो आपको error दिखेगा लेकिन पर पादेट किसी फाईल पर आप चेंज करेंगे तो आपस error दिखेगा तो आप चाहते है प्रमानेंटी एरर ना दिखे तो एक्सल ऑप्षिन के अंदर में आप यहाँ फॉर्मुला के अंदर में अनेबल बैक्ड्राउंड एरर चेकिंग को यहाँ पर उंचेक कर सकते हैं अगर फाइल किसी और के सिस्टम पर गया तो वहां पर उसको यह अलर अलर्ट दिखेगा कि उसके सिस्टम में बैक्ड्राउंड अनेबल चेकिंग का आप्षिन क्रिक होगा हम डेटा पर आते हैं डेटा में कोई खास नहीं है जैसा है ठीक है प्रूफिंग में आते हैं प्रूफिंग में आप और तो क्रेक्ट अप्शन बना सकते हैं जैसे कि अगर मैं अपने अक्सल सीट के लिखू दी एस और स्पेस दू तो आर्टमाटिक डेली सेल्स रिपूर्ट हो जाएगा अगर आपको इस तरह कि अबरे बरे संतेंस नाम मैंतिमेटिकल नाम यह फिर बहुत सांने बहुत सांने मुझने पर रहे हैं और उसके स्पेलिंग आप बूल जाते हैं मेरी तरह अगर भूल जाता हूं गुटते होसरी दो इस होगे और किसने रिवलाइज का स्वेड़ को सब्सक्राइजित आप संधुथ और आफिसे हो जाएगा आपका दूसरे चीज़ आप अपने एक्समी सीटीप इमेल डिकेएगे इम्लाइड अपना इमेल आइड है कुमार आईडरेट आईपीटि इंद्या डॉट कॉम आप देखिए क्या दिखिया है कुमार अध्रेट आईपिती रहा है रहा है रहा है रहा है किसी क्लिक करते में आउटलोग फुल गाएंगा ऐसे किसी विब साइट अगर आप दिखेंगे तो उस पर इसी तरह का लिंक अटमेटिक लग जाता है किसी की डेटाबेस हाँ क्लिक हो जाएगा जाएग जैसे हम सेलेक्ट करेंगे आटमेटिक क्लिक होगा हम चाहते हैं फीचर ना हो किसे प्रॉबम होगे तो excel option में हम यहां आम पूपिंग में आटो क्रेक्ट पे आएंगे और यहां अटो आपका तो फिर आपका किसी तरह का इमिल आईडी इसी तरह का वेशाइड एड्रेस अगरा टाइब करते हैं तो उसके हाइपर लिंक अप्लाई नहीं होगा आइपिस्ट करेंगे तो उसको आप एक्सलेस वर्वुक पर सेव करते हैं लेकिन हम ने बताया था आपको कि जो माय्क्रो कोडिंग करते हैं आईसी फाइल को माय्क्रोणग में यहां Micro Enable Workbook क्योंकि एक्सलेस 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 मतलब कि जो एक्सलेस फाइल है और माइक्सलेस कोडिंग को स्टोर नहीं करता है तो यह इसका यूज़ आप कर सकते हैं अब इसमें अगला ओप्शन आता है कि मुझे बारवार यहां इसको स्लेक्ट करना पाता है कभी मैंने रमाल लगी कि बहुत सरे प्रोग्रामिंग बनाया और गलती से वहले गलती से मैंने फाइल को स्लेक्ट कलिया .xls को दिक्कत हो जाएगी फिर मेरे सारा मैको लॉट्स हो जाएगा दुसरी चीज़ अगर मैं सारी फाइलों को मायकोनेवल वर्क्ट में लिखूं तो कोई प्रोग नहीं है को कि इस कॉमेट में हम मायको भी रख सकते हैं और एक्सल का डेटा भी रख सकते हैं आप देखेंगे इस होता है आपका तो जिसमें आप इस तरह के रिख्शन मार्क लगा हुआ है वो क्या है वो आपका मायकोनेवल वर्क्ट है कि अजर सकते है और जिसमे नॉर्मल है इस तरह का फाइल है वो आपका एक्सल वर्पूर तो इसमें अमाल जी स्पेस्पिल माक लगा हुआ है मतलब नहीं कि इसमें माक्रो माक्रो हो सकता है तो मैंने क्या करता है जब भी मैं सेव करता हूं तो मैंने क्या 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 है मैंने एक्सल उप्षन पे सेव पे हमने यहां पर डिफॉल्ट फाइल फार्मट को इसी को सेलेक कर रखा है आगे बढ़ते हैं यहां पर आता है नियुकर क्या होता है कि कभी-कभी आक्ति फाइल शिस्टम के गलती कायन बंद हो जाता है सिस्टम के गलती कायन बंद हो जाना या फिर आपने पास बैक अप नहीं है फाइल को आप मतलब की PC आपकी बंद हो गए इस केस में लेकिन आपने अगर उस से क्लोज कर दिया तो क्या होगा कि आपकी फाइल अगर सिस्टम की प्रॉलम है कारण सिस्टम में गलती कारण बंद हो जाती है तो यह आपका आपका रिकावर करके देगा मैक्सिमा आपका 10 मिनट तक का जो डेटा लॉच होगा है कि हर 10 मिनट में आपकी जो एक्टिव फाइल है उसको सेव एज करके स्टोर कर लेता है इस लोकीशन के जब आपकी फाइल होके बंद हो जाती है दुबारा आप स्टार्ट करते हैं उस सा करते हैं इसको मशने के अफ हर बार मुझे ऊस लोकेशन पर जाना करता है तो आप अपने फाइल की उसको सेट कर सकते हैं speaking उसके बार जिसे कि अम्ना होता है आटो डिकवर के बार अगर क्या करेगा हर 10 अब्सक्राइब होगने करिगा हर 10 मिने पस्केम्स के लिए या कुस् के लिए या कुस्ट मिने के लिए आपका फाइल हैंग हो जाएगा जैसे सेट करते समय हैंग होता है उस तरह से लेकिन क्या होता है कि जो बड़ी फाइल है मैं चाहता है उस पर ऑट ना चरे क्यों फाइल मेरी कोई चैन्ग नहीं हो रही है बस मैं उससे अपनी इंफरमेंशन ले रहा हूं वो महिने में या दि ले सकते हैं कि इस फाइल को सेलेक्ट करें और डिसेबल ऑट रिकावरड वो उस में आठानी कोवर कर देगा और जि इसमें नहीं सेर अब इसमें अगला उफ्सना आता है में कुछ चैंज नहीं है इंद्वास उक नहीं है , शुम्हेब है क्पास चाहिए में कॉछ छेंज है, कला कि ए महसंद ये चाहिए जहते होरी जीए करके बियूआँ को थां Orig – तौरा सा है, यसे कि आप करस करंगी है तो आपका डाउन आता है, आप चाहते में एंटरब्रेस करने पर करसर कहीं मूवी नकर, मैं चेक करते हैं, यहां मूव करें, तो मेरे हिसाब से लेफ राइट आप मूव करें, यहां से मैं इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, दूसी चीज़े कभी कभी क्या होगा, कि आप तो एंट अब इसे देखिए, अनेवल फिल हैंडल आपको दिख रहा होगा, इसे अमनों टायता आपको सेलेक्ट करकर जाएंडल कर देते हैं, तो इसमें क्लिक है, तो ज्रैग होगा, अन्क्लिक कर दिये तो ज्रैग नहीं हो, ऐसी इसकी चोटी-मूटी चीज़े हैं, आप एक बार इसमें चीज़ें हो प्राइब कॉल बार इसकी जो शिएट के नेमिम यहां से- शोगर बाज स्क्ते हैं का इसी पेड इसकी प्रेक्स होगिया, जीदो तो बार आत हां प्राइब हैं, इसमें सब चाहला इंप्रुरटम लेस्ट, अब कस्टम निस्त मोगें hydraul करे निएगे न जिससे़गी आपमें यहां पर जैन रिखा और लिखनें के बाद आपमें दीजिए आपमें लिखने के लिए ये नीचे करफ ड्राइग कर ढाय कि जैन पर जाएगा उसी तरीके सरे आप में अगर अगर इहां पर अंड़े को झे अघ किया जा है.. riach मैं किसी का नाम जिसे मैं पूजा लिया निचे के तरफ ड्रैग किया तो क्या ये पूजा नीरज कभीता महन आ जाएगा मेरे सिस्टम पर आ गया मत आपके सिस्टम पर नहीं आएगा रीजन रीजन है कि एक्सल आउप्षन के अंदर में मैंने एडिट कस्टम लिस्ट ले रख रहा है इसमें मैंने अपने हिसाब से इबना रख रहा है पूने डली नौर्ट दिक्राब आप यहां न्यू लिस्ट पर जाके क्याइट कर सकते हो अबर अप्लिकेशन में होगा कोई भी अप्लिकेशन आप खोले के तो अप्लिकेशन में हर अप्लिकेशन में आपको दिखेगा कि अब आपके पास मेनु बार दिख रहा है जिसे में पार देखें डेवलपर है आपकी सिस्टम में डेवलपर नहीं होगा कि इस चीज़ें कि यहां से क्लिक करते हैं है और उसके अलावा आप देखेंगे कि यहां पे कमांड नॉट इन रिवन दिख रहा है इतने सारे जो ओर और इन अपटर रिवन में नहीं है तो इस मेनु डाला है उस पर अब स्लेंग कीजिए यहां एक निव ग्रूप बनाईए और फिर इसको स्लेंग करके आइड कर जैसे फोर एक्जांपल मैं एक बाद दोतातों आपको है को सब्सक्नाणकर सब्सक्राइब कर सकते कंऊ मां है कंचा न्या embraced तो और एक यहां परिए अश्रीक जिराल देगए इंसर्ट में वार के अंदर में, व्राश देख्या डियाए, व्रालिए अब इसपे क्लिक करते हैं ज्ञel खट बहुत कलु मांदों मंदाक्रोगें तो उतिये हैं थे वह इसे दॉख यूल जाएगा आप लेकर आ सकते हैं जो फीचर्स आपका अबलेबर नहीं है उसके बाद यहां पर न्यू टैप बनाना है तो आप क्लिक करके एक नहा टैप भी बना सकते हैं अपने लिए जैसे मैंने यहां पर देके अधिन्स का बना हुआ है इसके बाद आता है क्विक एक्सिस तूल हुआ है जिसी ऊपर आप देख रहे हैं न दो चीज़े हैं सेव सेवेज बगरा तो इसमें और चीज़े भी आइड कर सकते हैं कि मैंने यहां पर आड कर लिया ऑल बॉर्डर तो यहां से मैंने सेलेक करके एड किया पाए गया इसका यह जीजिए कि मुझे अगरे इसमें बॉर्डर आप्लाई करना है तो जस्त ओल के साथ अउपर देखें क्या है हमारा पाई अल्ट फाईव करूगा तो मिया बॉर्डर आप्लाई हो जाए तो मैं क्या करना था था जस्त ओल्ड तू पाइव आसे सूर्द कोट्स आप पना मुझे एक Excel में ऐसा फीचर्स चाहिए बना दो उसमोर फीचर्स बना आपको बेज़ेगा उसको एड इन्स में ही बेज़ेगा तो आपको क्या करना है Excel एड इन सेलेक्ट करके यहां पे ब्राउज करेश देकि यहां पे Excel पास्पर इमोबार FLC फॉर्ट इस सब क्या है कि हमने गुर्माया है बाकि जैसे टूल पैक और टेक यूर्टिक्स एंड युरो करेंसी एंड स्वालोर वगरा पहले से तो फीचर्स यहां पे एड कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं दूसी चीजिए जैसे आप देख रहे हैं कि पावर प्यूबट है हमारे पास्पर आपके सि तो पर आपको बार बार यहां है यहां से खुल्ट है सब आपको वनताइम करना है नेक्टाइम आ अपका एक करने की जरुवत में ग्या एक पूसितियों पीच्री वी एक बार ही सेटिंग होगी है यह सर्च किने अधर से यूज सब्सक्राइब आप में जैसे कि आपके लिए उश्ची आपके लिए कुछ अधीशनली आपके लिए कुछ पीचर साविए डेवल्ट किया है तो इसको आप अपने Excel की options में add कैसे करेंगे, वो add-ins के मांसे और add करेंगे, अच्छा ये तुब बात में ज्यादा शायद हम लोग सीखेंगे, हाँ ये बात मां आपको सीखेंगे, किसी ने add-ins file आपको देज दी, अब add-ins file होती ही कैसी है, एक बाद देखेंगे, इसे मां मै इसे बनाएं कि सर मुझे एक टीवर्ट टेबल जासा एक feature बना, तो मैं feature बना के आपको Excel फाइल देदूँगा, तो हरुपर आपको Excel फाइल ओपन करना पूर जाएगा, आप चलते कि इसे Excel का feature बन जाए, तो मैं उसको add-ins बना के देदूगा, Excel option, ये add-ins file है, FLC, वहां में देखा होगा आपने, और फिर आप add-ins की में जाके आपना system में add करनेंगे, add करनेंगे तिन सारे features साथ के, system में Excel application में आ जाए, ठीक है सर, जी सर, तो हमने file में दुवाग को पूरी तरह से खितम कर दिया, अब इन सारे features पे आप अपने end से practice कीजिएगा, ठीक है, जो चीश समझ में नहीं आई हो, या कुछ ऐसे चीज़ हो कि मैंने आपको ना प्रहाई हो, बट आपको पढ़ना है, उसकी list बना के आप मुझे कल जो है, पुछ लेंगे, ठीक है सर, ओके सर, सर मुझे थूड़ा प्रिम नहीं है आपकी सर, मैं आपको one call करू, सर, मुझे थूड़ा सा बात करें,